छत्तीसगढ़ के जिला गरियाबंद नगर पंचायत फिंगेश्वर के जनप्रतिनिधि व अधिकारियों के खिलाफ नगरवासियों ने हल्ला बोल दिया है। अधिकारियों के उदासीन रवैये व जनप्रतिनिधियों के गैर जिम्मेदाराना रवैये से नगरवासियों में खासा आक्रोश व्याप्त है, जो जन आंदोलन की तैयारी में है। देखिए गरियाबंद से शेख इमरान की रिपोर्ट। पूरा मामला है जिला गरियाबंद के नगर पंचायत फिंगेश्वर का, जहां वार्डवासी नगर पंचायत का घेराव करने पहुंचे और जमकर नगर पंचायत अध्यक्ष व अधिकारी के खिलाफ मुर्दाबाद के नारे लगाए। इसकी वजह यह है कि नगर ऐतिहासिक धरोहर सरार जो पूरी तरह गंदगी में तब्दील हो चुका है, जो कभी हजारों लोगों के निस्तारी का एकमात्र साधन हुआ करता था, वह सरोवर वर्तमान में बज बजाते गंदगी और घास फूस से पटा पड़ा है। नगरवासियों ने बताया कि नगर पंचायत बने 10 वर्षों से अधिक हो चुका है। तब से नगर के गंदे पानी निकालने नगर पंचायत ने नाली का निर्माण किया है और सीधा नाली को ऐतिहासिक धरोहर सरार से जोड़ दिया गया है, जिससे पूरे नगर भर का गंदा पानी सरार में जाने से वहां का पानी जहरीला बन गया है और देखते ही देखते पूरी तरह बर्बाद भी हो गया है। स्थिति तो यह है कि विशाल सरार से अब बदबू भी आना शुरू हो गई है। साथ साथ सरार के पानी से निस्तार करने से संक्रामक बीमारी फैलने का डर लोगों को सता रहा है और नगर में हैजा फेस का खतरा बना हुआ है।
पंचायत में शिकायत करे ला रहे हैं तो हो बनवाबो बोला थे। अब देखो, और नहाने से बहुत ज़्यादा खुजली होती, बहुत दिन हो गए, दो तीन साल हो जाते, नहाए के व्यवस्था नहीं है।
कब से कब से ये मामला? तो अभी कहाँ जाते हैं आप लोग?
अभी वो नल के पानी घर में लेके नहाथन।
तो अधिकारी आज की बैठक में आप लोग थे, क्या बोले अधिकारी, क्या बोले?
बनवाबो बोले है।
कब तक बन जाएगा?
अब देखो कब तक बनवाही थी।
और नहीं बनेगा तो फिर क्या करेंगे?
नहीं बनेंगे तो फिर देखेंगे।
सरार बर।
हाँ बता पूरा बात।
सरार है गंदा है और नहीं बनाही ते नाली मला पाटबो।
और
नहाए खोरे बर कुछ बर नहीं है।
तो अभी एक बारे में कहाँ शिकायत करे हूँ?
पंचायत में।
पंचायत में अधिकारी है बनाबो की बोले है।
क्या बोले अधिकारी?
नगर पंचायत फिंगेश्वर की जीवन रेखा सरार को लेकर जब हमने जन आंदोलन की बात वार्ड वासियों से सुनी तो हमारी टीम मौके पर पहुंची और मामले का जायजा लिया।
हम इस वक्त नगर के धरोहर, जिसे सरार कहा जाता है, हम उस स्थान पर खड़े हुए हैं और हम आपको वो तस्वीर दिखाना चाहेंगे जिसको लेकर नगरवासियों में काफ़ी आक्रोश है। ये आप सरोवर देख सकते हैं और इसे नगरवासी जीवनदायिनी भी इसे कहा जाता है।
ये जहाँ तक आपकी नज़र जाएगी वहाँ तक सिर्फ आपको हरे हरे पत्ते ही नज़र आएंगे। चूँकि इसका मुख्य वजह यह है कि आप ये देख सकते हैं ये नहाने का घाट है। यहाँ एक वक्त ऐसा होता था कि लोग सैकड़ों की संख्या में यहाँ पे यहाँ निस्तारी करने वो आते थे। आज ये स्थिति है कि आपको पानी इस धरोहर में नज़र नहीं आएगा। यहाँ पे कुछ नागरिक है। पहले क्या स्थिति था यहाँ पे?
यहाँ के पहले बहुत अच्छी स्थिति थी। इसमें पूरा नहाने का घाट था, धार्मिक विसर्जन होता था, बहुत अच्छे थे। आज इसकी स्थिति बहुत ख़राब हो चुकी है। इसलिए यहाँ की जो नगर पंचायत है ना, उसको ध्यान देना चाहिए।
तो आप जिस तरह से नगरवासियों में आक्रोश है और ये देख सकते हैं ये मुक्ति धाम है, यहाँ पे अंतिम संस्कार किया जाता है और जैसे अंतिम संस्कार के बाद जो प्रक्रिया होती है, उन जो क्रियाक्रम होता है उसका यहाँ पे अन्य कार्यक्रम भी होते हैं, तो लोगों को यहाँ तक पानी भी नसीब नहीं होता। ये स्थिति इस जगह का हो चुका है। पूरे नगर पंचायत ने इस सरोवर को ये कहें कि पूरा बर्बाद कर दिया है। इसकी मुख्य वजह तक आपको लेके चलते हैं।
नगर पंचायत फिंगेश्वर में हर बार सरार चुनावी मुद्दा बनकर रह जाता है, क्योंकि वर्तमान नगर पंचायत अध्यक्ष अनिल चंद्राकर के चुनावी घोषणा पत्र में भी ये पहला मुद्दा रहा है, जहां अब तक सफाई नहीं हुई है। यहां तक मुक्ति धाम में क्रियाकर्म के लिए भी पानी नहीं मिलता। इसी समस्या को लेकर नगर पंचायत फिंगेश्वर का घेराव नगरवासियों ने किया और जमकर आक्रोश व्याप्त करते हुए जल्द सफाई करने की मांग की और सफाई नहीं होने पर जन आंदोलन की चेतावनी दी।
फिंगेश्वर नगर पंचायत के ऐतिहासिक गौरव, जिसको सरार कहते हैं, और इसमें पूरे ग्रामीण जनों का यहाँ पे निस्तारी होता था और एक ऐतिहासिक धरोहर है जो विगत पाँच सात सालों से गंदगी से अटी पड़ी हुई है, जिसको लेकर आज नगर पंचायत फिंगेश्वर में वार्ड क्रमांक पाँच छः सात के सभी नागरिक जन यहाँ उपस्थित हुए हैं और यहाँ सीएमओ मुख्य नगर पालिका अधिकारी से चर्चा हुई आज इस, इस विषय में। तो उसमें सरार का जो गंदा पानी, शहर का जो गंदा पानी जाता है, उसके निकासी के लिए बात हुई है। उसके बाद उसमें शासन से जो प्राप्त राशि अभी स्वीकृत स्वीकृत राशि हुई है, उससे उसका सौंदर्यीकरण, गहरीकरण किया जाएगा, इस विषय में आज पहल हुई है। लेकिन बड़े दुख की बात यह है कि वर्तमान में जो नगर पंचायत अध्यक्ष अनिल चंद्राकर जी है, उनका घोषणा पत्र में सर्वप्रथम उन्होंने कहा था सरार के सौंदर्यीकरण के विषय को लेकर, लेकिन आज तक पहल होते नहीं दिखा है। इस बात को लेके आज नागरिकों में जन आक्रोश हुआ है।
वहाँ का पानी न पीने लोगों के नहाने लायक है, न किसी भी प्रकार के उपयोग में लाने लायक। उस गंदगी के चलते पूरे क्षेत्र के जन, जनता परेशान है।
नगर पंचायत कदम नहीं उठाती है तो क्या करेंगे आप?
इस ओर अगर नगर पंचायत कदम नहीं उठाती तो हम लोग जल सत्याग्रह करेंगे। पूरे वार्डवासी और पूरे क्षेत्र के लोग भारी आक्रोश है और इसकी सतत निगरानी की जाएगी। आश्वासन मिला है कि पंद्रह दिन दस दिन में काम तो शुरू हो जाएगा करके, अगर नहीं होता है तो इस, इसके लिए उग्र आंदोलन किया जाएगा। जहां तक जो बन पड़ता है हम सब करने के लिए तैयार हैं।
इस मामले पर नगर पालिका अधिकारी हरवंश सिंह ठाकुर ने कहा कि आर्किटेक्ट को बुलाकर नगरवासियों के समक्ष रूपरेखा तैयार कर जल्द सफाई का कार्य किया जाएगा।
अभी एक्चुअल में मुख्यमंत्री की डेढ़ करोड़ की घोषणा थी, उसमें बावन लाख की बावन लाख की योजना भेजने के आदेश प्राप्त हुआ है। आर्किटेक्ट द्वारा जो बनाया गया है वो टेबल पर बैठ के बनाया गया क्या कहते हैं एस्टीमेट था, उससे मैं संतुष्ट नहीं था। तो मैं चाह रहा हूँ नागरिकों के सुझाव के द्वारा एक नया कार्य योजना तैयार हुई है जिस पर वास्तविक ग्रास रूट पर काम किया जाना संभव हो सके। और आर्किटेक्ट समय पर काम नहीं करता, दूसरे आर्किटेक्ट की व्यवस्था की जा रही है। और ये टेक्निकल चीज़ों को चूँकि बेड लेवल बहुत नीचे है और उस जो पानी की निकास आता है उसको ऊपर शिफ्ट करना एक कठिन काम है, वो बहुत सहज काम नहीं है जिसको बहुत विलम्ब हुआ हो। ऐसे वहाँ बहुत सारी कठिनाइयाँ हैं और आपको विश्वास दिलाता हूँ कि बहुत जल्दी योजना पर सही ढंग से क्रियान्वयन करेंगे और बेहतर काम करके दिखाएंगे।
आइए अब आपको वो इंजीनियरिंग का कमाल दिखाते हैं जिसके वजह से नगर का धरोहर का ये हाल हुआ है। ये आप देख सकते हैं, ये नाली है जो नगर पंचायत फिंगेश्वर के तमाम जो गंदगी है इसी नाली के माध्यम से होते हुए जो नगर का शरार है जिसे धरोहर कहा जाता है वहां पहुंचता है। और आप देख सकते हैं कितनी भारी मात्रा में जो नगर भर की जो गंदगी है उस धरोहर में पहुंचता है, जिसकी वजह से लगत लगातार दस वर्षों से ज़्यादा ये स्थिति बनी रही, लेकिन नगर पंचायत ने कभी इस ओर ध्यान नहीं दिया। विडंबना की बात तो यह है कि जब चुनावी चुनाव हुआ उस समय नगर पंचायत अध्यक्ष अनिल चंद्राकर के पहले घोषणा पत्र में यह जो पहला मुद्दा रहा है, चूंकि इसे अब तक इसे अब तक जो है पूरा नहीं किया गया है। हालांकि नगरवासियों ने नगर पंचायत का कई बार घेराव किया है और कई बार यही आश्वासन मिला है कि इसे जल्द बनाया जाएगा। चूंकि अब तक कोई ऐसी कोई बात सामने नहीं आया है कि इसे बनाने के लिए कितना का प्रस्ताव जारी हुआ है, कितनी राशि आई हुई है। हवा हवाई में सिर्फ बातें हो रहा है, क्योंकि ये नगर का सबसे बड़ा मुद्दा है और इस मुद्दे को लेकर पूरे नगरवासी भारी आक्रोश में हैं। आने वाले दिनों में एक जन आंदोलन देखने को मिल सकता है, लेकिन अधिकारियों द्वारा अब तक कोई पुख्ता जानकारी नहीं मिल पाया है कि इसकी किस तरह से रूपरेखा होगा, कैसे ये जो नाली है नगर का जो इसमें आता है इसे डाइवर्ट किया जाएगा, दूसरे जगह भेजा जाएगा, इसकी कोई अभी तक रूपरेखा तैयार नहीं हुआ है। गोलमोल जवाब अब तक मिल रहा है। बहरहाल देखने होगा कि इस धरोहर को बचाने के लिए किस तरह से कदम उठाया जाता है या फिर जनप्रतिनिधि अधिकारी एक बड़ा जन आंदोलन देखने के लिए तैयार रहेंगी। Glibs डॉट इन के लिए कैमरामैन लक्ष्मी शंकर के साथ शेख इमरान, गरियाबंद। Glibs डॉट इन में खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
हेलो नमस्कार और आदाब संगी हो संगवारी हो, मैं हूं करण खान और आप मन देखा तो छत्तीसगढ़ के number one web news channel Glibs dot in. तो दोस्तों ताजा खबरों के लिए जुड़े रहिए Glibs डॉट इन से।
मैं राधे अंगूठा छाप रे, मैं राधे अंगूठा छाप।
For more information, log on to www.glibs.in.